हेलो अब्रीबान मैं फिर से अच्छों की हुए एक निव वीडियो के साथ यह वीडियो हमारे ट्रडिशनल इस टाइम पर फेस्ट वर पर फेस्टिवल चल रहा है यह मारी वीडियो होने वाली करवा चौत लुक पे तो नियूली ब्राइड है जो उनका फर्स्ट टाइम तो मैं पर टोनर अप्लाई कर रही हूं इसके मारे फेस को सेटिंग रखे या सेट रखेगा डी हैड्रेडिंग देगा सो जब तक हमारा फिक्सर हो रहा है तो हम यहां पर लिप बॉम अप्लाई कर लेते हमने लिप सिंग के लिए भी शो कुछ मीनट हमें जो है छोड़ द आती है तो अप्लाई कर लीजिए मॉस्चोराइजर मॉस्चोराइजर करने से मारे स्मूचने सा जाती है फेस में और जो है बहुत अच्छा सा मारा मेकप बेस्ट होता है एंड ड्राई स्कीन वाले अप्लाई जरूर करेंगे ऑईली वाले इग्नॉर भी का सकते हैं तो यह अब पंपर और यह थो को हिसे बचाएगा कर लेंगे। चिविंग कर देंगे और सेटिंग ब्रस लेते इस तरीके से हमारा जो थ्रेडिंग चुटकियों में रेडिवी खूँ जाता है कुछ ही तरीके से तो इसके बार लेंगे हम concealer जिससे हम अपना cleaning देंगे eyeballs पर आई बेशेट करेंगे इस तरीके से हम लगा लेंगे थ्रेडिंग के पॉस और eyeballs पर हमें अपलाई करना आई बेशेट करने के लिए कुछ इस तरीके से हम दोनों आइस पर अपलाई कर लेंगे तो इस तरीके से लेके eyeballs को हम थोड़ा उठाते हुए नीचे की साइट जो है ब्लैंड करेंगे जिससे हमारा थ्रेडिंग जो हम भीगड़ेगा भी नहीं और उपर वाला हमें उपर की साइट ब्लैंड करना है कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो आप चाहतों फ्लैपी ब् जो है ब्लैंड होगा ब्रेस्ट चलेंगे तो आई वेस्ट को हम इस तरीके से सेट करेंगे नेश्ट में यहां पर आई मेकप के लिए निवट का जो है पैलेट लेए यह मेकप बहुत भी परफेक्ट आईशेडव पैलेट आप इसमें से बहुत ही आप करवा चौत के या और भी साड़ियों के सेट मेकप कर सकते हैं यहां पर मैंने लिए ब्राउन और थोड़ा से मैंने ब्लगंडी सेट को मिक्स करते हैं इसको आई बश पर अप्लाइक करूंगे इस तरह किसे आंगे में लाइन ड्रौ करूंगे के राउंड अफ राउंड दो तीन कोट लेते चाहिए सेट अच्छा दो रहे हम सेट लेमार अच्छा सा सेट लेडी हो जाएगा हम जितना अच्छा एड़ों को उतना अच्छा हमारा निखा राएगा और नहीं पर आपी यहां मैंने ब्लैक सेट लेकि कुछ इस तरीके से अप्लाइग लेंगे आउड कॉर्ण पे से त थोड़ा श्मोकी लगेगा तो लेकि हमें अच्छी से ब्लैंड करना लाइनिंग चेक नहीं होनी चाहिए फिर यहां पर मैं ले रहे हूं ग्लीटर जो कि यह है रेड़ सेड में तो इस तरीके से हम ग्लू लगाते हुए भी सेंटर भी हमने जगह छोड़ी वही थी न वहां हम हम यहां पर अप्लाई कर देना है इस तरीके से इसके बाद पर हमने लिया है आई-लाइनर जो भी आपके पास प्रोडॉक्त हो आप उन्हीं प्रोडॉक्त से मेकप कर शकते हो तो यहां पर मैं आइलायनर लेकि ब्लू थो द्रॉक कर लूप बहुत ही मोटा मैंने नहीं दिया पतला रखा है सो इसके बाद अपना मश्खारा लेकिए हम आई लेसे को सेट कर लेंगे फेंक लेसे जरूर लगाईएगा जिससे मेक अपकर लुक आएगा सो हम अपना क्लीन कर लेंगे जो हमारा फॉल्ट हुआ है नीचे की शायड में टीशू पेपर लेके क्लिंजिंग में तो गहरा से आप कर सकते हो शो सबसे पहले हैं पर कलर करेक्टर लेकिए औरेंजे सेड में स्कीन टोन के अकॉर्डिंग मैंने यहां पर लिया है देख सकते का चाहिता सब्सक्राइब करना है बहुत ही ब्लेंड कर देना कि बहुत ही चेक भी ना हो फिर इसके बाद मैंने लिया हाई कबरेश का फॉड़ेशन जो को जीरो वन शेड में है मेरे बेश की कोडिंग है फेश के इससे हम लगा निकाल के आंगे इसको टैप करेंगे मिक्स अब ब्लेंड कर सकते हो तो इस तरीके से कुछ हमें ब्लेंड लेकि टैप टैप करके ब्लेंड करना इसे हमारा मेकप बेश फटेगा भी नहीं और जो है हमारी फिश को भी बहुत ही अजीब नहीं लगेगा सो देख सकते हो आप कितना अच्छा क्लीन एक दम सेट हो चुका लगी नहीं रहा हमने कुछ प्रोड़क्ट इस्ट्र लगाया हुआ है सो वही कंसिलर लेकि हम हाइलाइटिंग देंगे तो मैं यहां पे नोज पे आई बॉल्स के नीचे डाल्क्नेस पे यहां इस तरीके से अ लगाएंगे तो हमारा फॉंडेशन और कंसिलर जो है अच्छे से ब्लेंड हो जागा है चेक नहीं होगा कि हमने कुछ लगाया ऊपर से नेस्ट हमारा होगा कॉंटोरिंग तो कॉंटोरिंग के लिए आपे मिने मिश एडिस का पैरिट लिए यहां पे हाइलाइटर बनाना करना है तो तरीक पहस्ते हैं अपना फेश बनाएंगे और यहां मिक्स मेस और देखे तो इसका पहसे बहुत आए लगते लगते दूसरी कर देंगे लंबा फेश हो लगाय मोटा है वो छोटा कर सकता है एहाँ गोल कर सकते हैं तो इस तरीके से लिए फ्लेफी ब्रस चोटा से लेकर यांगे लाइनग्ड ड्रॉ करेंगे सीधी से फिर उसे हम मिक्स मैच कर देंगे से तो इस तरीके से लेकिने लगा लेती हुँ फिर फ्लेफी ब्रेस लेकि हम इसे ब्लैंड करना है तो आप देख सकते हैं ब्लैंड कर सकते हो चीक्स का अलगी चेक हो जाएगा बहुत हमें कहां पर अप्लाई करना है तो इस तरीके से लेकिने उपर के साइड हमें ब्लैंड करना है अपना जो है ब्लैशर को देख सकते हैं आप इस तरीके से रेडी हो जाता है कॉंटौर और ब्लैश का फिर लोज पाउडर लेंगे हम अपना इससे सेट करने के लिए तो यहां पर हम आईबॉल के नीचे जो है निकाल देंगे इसे मेकप भी लोग लास्टीक है और सेविं अभी बहुत अच्छी से चेक होने लगती है अच्छा क्लीन क्लीन हमारा बेश दिखने लगता है फेस भी दिखने लगता है आप देख सकते हो पूरे फेस पे इस तरीके से हम बस्ट आउट कर देंगे तो यहा पर अपने को लॉक कर देंगे फिर इसके बाद में ले रहे हूं कथी कलार में जो है लिपस्टीक आउट से इस तरीके से हम अप्लाइप करेंगे औ्लाइग के अंदर अंदर ही कुछ इस तरीके से इडिटिंग करना आउट कर दोगी हमारी जो है पेलट से हैं पेच कलर में जो है हाइलाइटर तोड़ा ले रहे हैं यहां चिक पे नोज पे पेड़ एपर लिपस पे जो लेंज के पास इस तरीक एसंप्लाई कर लेंगे और इनर कोर्नर फेदिंग के पास अप्लाई करेंगे और आउट कोर्नर पेश जामने की साइड हम आईस पर आप्लाई कर देंगे इससे बहुत अच्छय सेव और नेच्छुरल ग्लोई लगता है फिर इसके बाद मैंने ब्लैक काजल लिया ह त्कड़न करें किकष़ सब्सक्राइब निज़न करें हैं मैं यहाइ पर में फेश परड़ लेकि लॉक कर दूंगी अपना जो है आईशेड़ों को क्यूंकि जो है बहे वहे नहीं रहाया तो इस तरीके से लुक आएगा अगर नहीं रखना तो इस तरीके से पीछे से अपने लेयर को डिवाइड करेंगे आप देख सकते हैं पीछे से हम पकड़ करेंगे और सीधी एक मांग निकालेंगे पीछे से जिससे चैक हो और हम लेंगे इस तरीके से पफ उसे हम लगा देंगे पीछे किसे थोड़ा समय से फुला देंगे कुछ इस तरीके से और पिन अप कर देंगे फिर सीधा मांग टिक लेंगे अपलाई करेंगे और करेंगे सेम करना है कुछ तरीके से लेयर लेना है फिंगर के सायते से क्रिस्क्रोफ करते जाएंगे और हमारी है यहां पर डेकोरेट कर दूंगी आप चाहिए तो इस तरीके से हमारी हैरिस्टाइल रेडी हो जाती है ट्रेडिशनल लुक देख सकते हो आप फर्स्ट करवा चाहते है आपको आप इस तरीके से लुक रख सकते हो रेड साड़ी पे नियुली ब्राइट के जैसे पूरा मेकप टोटोरियल करके जो भी आप रखना चाहते है अपनी सो कैसा लगा आपको मेकप जरूर बताइएगा लाइक शेयर सश्क्राइए कोमेंट जरीर करिएगा क्या आप इस लुक को करने वाले हो तो जरूर बताइएगा बहुत ही ईजी है पर आम से कर सकते हो टाइम मिनिट के अंदर आप फटाफट से रेडी हो जाओगे जो भी प्रोड़क्ट हो लाइक से सब्सक्राइब आप